तो देखो अगर यहाँ से देखोगे प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि अब देखो ये अच्छा सा क्वेश्चन है, primary and secondary coil of a transformer number of turns दिया हुआ है। प्राइमरी को मैं एन वन से डिनोट करता हूँ, तो ये नंबर ऑफ टर्न्स दो में दिया हुआ है। If the magnetic field link with primary coil, be careful, जो प्राइमरी कॉइल है उससे फ्लक्स एसोसिएटेड दिया हुआ है। Where phi the T is the time, मतलब प्राइमरी कॉइल से फ्लक्स फ्लक्चुएट कर रहा है, तो output voltage across the secondary, तो सेकेंडरी के अक्रॉस कितना वोल्टेज मिलेगा उसकी हम लोगों की कैलकुलेशन करनी है प्यारे बच्चों। तो अगर हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले एक transformer बनाते हैं। अब देखो नंबर ऑफ टर्न्स जो है प्राइमरी में 50 है और सेकेंडरी में 150 है, तो ये स्टेप अप transformer है। स्टेप अप transformer हम लोग कैसे बनाते हैं, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कम ही है, ठीक है ना, और इसमें जो नंबर ऑफ टर्न्स है वो ज़्यादा है, ठीक है ना, तभी तो यहाँ से नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है। और यहाँ से एक मैं रेजिस्टेंस लगा देता हूँ आउटपुट लेने के लिए, और ये सर्किट है, यहाँ मैं एसी का सोर्स लगा दे, ये प्राइमरी, प्राइमरी है और यहाँ से तुम देखोगे ये सेकेंडरी है, ठीक है ना। सेकेंडरी मतलब ये इधर से आउटपुट लेंगे और इधर से हम देंगे इनपुट, ठीक है ना। आई होप कि आप transformer पढ़े होगे यहाँ पे। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे ये वाली चीज़, तो इधर से इधर इसको सफिक्स वन से डिनोट करता हूँ, इसको मैं टू से डिनोट करता हूँ, ठीक है ना। तो इसमें जो आ, तुम देखोगे नंबर ऑफ टर्न्स इधर एन वन है और इधर number of turns N two है, तो एन वन की वैल्यू यहाँ फिफ्टी है और जो एन टू की वैल्यू है वो वन फिफ्टी है, ठीक ना। तो ये कहते हैं आउटपुट वोल्टेज हमें निकालना है, तो इनपुट वोल्टेज तुमने दिया ही नहीं तो आउटपुट कैसे निकालोगे। तो इनपुट फ्लक्स दिया हुआ है, तो इनपुट जो इनपुट फ्लक्स है यहाँ से इनपुट फ्लक्स, तो इनपुट फ्लक्स की जो वैल्यू है यहाँ से वो मैं निकाल दिया है। इनपुट फ्लक्स कितना है, फाई नॉट कोई कांस्टेंट है प्लस फोर टाइम के रिस्पेक्ट में, तो जो वोल्टेज वी वन है या इनपुट वोल्टेज, यहाँ से इनपुट वोल्टेज कैलकुलेट कर सकते हो, या वोल्टेज इन प्राइमरी तुम्हें जो मिल जाएगा वो फैराडे लॉ से introduce E M F E is equal to D phi over D T. इसको हम वी वन की जो वैल्यू है D phi over D T, इसका एक बार आ, मैं phi naught plus four T derivative ले लूँ तो ये आ जाएगा ज़ीरो प्लस फोर और टी का टी के रिस्पेक्ट में वन, तो जो वोल्टेज वी वन आ गया वो आ जाएगा फोर, ठीक ना। अब ये वाली चीज़ हम सबको पता है, पावर जो होता है जो वोल्टेज होता है और वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स में रिलेशन होता है, ज़्यादा ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स होगा, नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होगा इधर तो वोल्टेज जो है वो ज़्यादा मिलेगा। तो number of turns is directly proportional to voltage. तो यहाँ से N two upon N one is equal to V two upon V one. तो यहाँ से मुझे वी टू की जो वैल्यू है डायरेक्ट मिल जाएगी, वो आ जाएगी N two upon N one और मल्टीप्लाइड बाई वी वन। तो एन टू की वैल्यू कितनी है बच्चों, तो एन टू है फिफ्टीन हंड्रेड और ये आ जाएगा फिफ्टी और मल्टीप्लाइड बाई ये फोर। तो ये जीरो से जीरो कट गया और ये थ्री टाइम्स कट गया थर्टी, तो ये आ जाएगा जो वी टू की वैल्यू है एक सौ बीस वोल्ट अपना फाइनली दिखेगा। दैट इज़ अपना जो है ए ऑप्शन सही है।